सो हे गाइस, कैसे आप सब लोग? आई होप के सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम एक नई टेक्निक सीखने जा रहे हैं Photoshop के अंदर, जिसे हम कहते हैं displacement Map. और ये टेक्निक से आप किसी भी क्लोथ के ऊपर या किसी भी सरफेस के ऊपर जो कि कर्व्ड है, राउंडेड है या कैसा भी है, तो उसके ऊपर आप अगर कुछ भी टाइप इन करना चाह रहे हो, कुछ लिखना चाह रहे हो, कुछ प्रिंट करना चाह रहे हो, कुछ इमेज डालना चाह रहे हो, तो आप किसी भी चीज़ को अप्लाई कर सकते हो, राइट। सो वो टेक्निक जो आज इसकी इस वीडियो के अंदर अपन कवर अप करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो अपन एक टेक्स्ट लिख लेते हैं यहाँ पर, जिसको अपन लिख लेते हैं, लेट्स से क्लोथ ही लिख लेता हूँ, ठीक है। इसको कर लेते हैं इंक्रीज कुछ इतना, ठीक है। और अब अपन क्या करते हैं, अब हमारे पास में यहाँ पर क्लोथ लिख करके आ चुका है। और अब अपन यहाँ पर एक चीज़ करते हैं कि अगर अपन यहाँ पर अगर इसको प्रिंट करना चाहें तो हमारे पास में एक सिंपलेस्ट वे है कि आप इसका जो ब्लेंड मोड है या तो ओवरले कर दीजिए, लेकिन ओवरले में आपको इस टाइप का इफेक्ट मिलेगा जिसके अंदर ये पीछे वाले बैकग्राउंड कलर को भी लेता है, या फिर आप यूज़ कर सकते हो कलर, जो कि कई बार इस टाइप के रिजल्ट्स दे देता है। कई सरफेसेस पे ये, कई कलर्स पे ये काफ़ी अच्छा इफेक्ट देता है, लेकिन कई कलर्स के ऊपर आपको इस टाइप का इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। सो ये एक बहुत ही बेकार इफेक्ट है। तो इससे अच्छा हमारे पास में एक और इफेक्ट आता है कि अपन ब्लेंडिंग ऑप्शंस का यूज़ करें। अब अगर अपन इसका यूज़ करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। इसके अंदर अपने को जो अंडरलाइंग लेयर है, इसका जो ब्लैक स्लाइडर है उसको ब्रेक कीजिएगा, और हमारा पास में जो एक स्लाइडर पूरा एंड पे रहने दीजिए और दूसरा वाला स्लाइडर आप जैसे ही इस तरफ में लेके जाएंगे तो आपको इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो जहाँ पर आपको इफेक्ट सही लग रहा है वहाँ पर आप इसको छोड़ सकते हो। सो ये एक तरीका है, लेकिन क्या ये तरीका सही है? The answer is no. Why? क्योंकि इसके अंदर अगर हम देखें, अगर हम एक पर्सपेक्टिव से देखें तो हमारे पास में जो आ, कुछ भी अगर कुछ भी टाइप इन होगा हमारे क्लोथ के ऊपर तो वो भी वॉर्प होगा, वो भी Distort होगा, राइट। उसकी भी जो शेप है वो डिफरेंट होगी, इस टाइप से एकदम परफेक्ट शेप उसका नहीं हो सकता। तो वो कैसे बनाएंगे, वो एक बहुत सिंपल टेक्निक है जिसे हम बोलते हैं displacement Map. तो उसके बारे में आज अपन देखते हैं। तो पहले मैं इसको एक ग्रुप बना के रख लेता हूँ, ठीक है, ताकि दोनों के बीच का डिफरेंस अपन जो है आराम से कवर अप कर सके। तो इसको लिख लेता हूँ मेथड वन, और सेकंड ग्रुप का नाम दे देते हैं मेथड टू, दैट्स फाइन। और इसके अंदर हमारा जो क्लोथ वाली है इसको पहले तो मैं नॉर्मल कर देता हूँ, बिल्कुल ब्लेंडिंग ऑप्शंस को कर देते हैं बिल्कुल नॉर्मल, ठीक है। और इसको भी कर दिया, ब्लेंड मोड्स को भी कर दिया नॉर्मल, और इसको कर देते हैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। इसको बना दिया अपन ने स्मार्ट ऑब्जेक्ट, तो ये अपनी एक क्लोथ लेयर बन गई, और सॉरी टेक्स्ट लेयर बन गई, और ये हो गई अपनी क्लोथ लेयर, ठीक है। अच्छा, नीचे वाले मेथड वन को कर देते हैं बंद। और अच्छा, अब स्टार्ट करने से पहले जब भी अपन displacement Map बना रहे होते हैं तो displacement Map को क्या चाहिए, एक चाहिए मैप। आपका जो क्लोथ है या कोई भी आपका जो सरफेस है उसका एक मैप चाहिए उसको।
अब मैप कैसे क्रिएट करते हैं? मैप का बेसिकली इसके अंदर ऐसा होता है कि आपका डार्क एरिया कौन सा है और आपका लाइट एरिया कौन सा है। जो डार्क होगा वो नीचे जाएगा, यानी कि उसकी जो हायरार्की है वो नीचे है, और जो लाइट होगा वो हाइट पे रहेगा, राइट। सो ये जो है सिंपल सा एक फॉर्मूला है। तो अब इसमें क्या करना है आपको, सिंपली जो अपने पास में जो क्लोथ लेयर है उसको सेलेक्ट कीजिए, फिर जाना है ये थ्री लाइंस के ऊपर और यहाँ पर जाके कर देना है डुप्लीकेट लेयर। जैसे ही आप डुप्लीकेट लेयर करेंगे, यहाँ पर आपको जो डॉक्यूमेंट है वो आपको नया सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप न्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको नाम पूछेगा, तो नाम डाल लेते हैं यहाँ पे क्लोथ मैप, ताकि इसी नाम से अपन इसको फैच कर सके। क्लिक करते हैं ओके, तो अपने पास में यहाँ पर क्लोथ मैप आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर आपको सिंपली एक चीज़ करनी है जो कि है इसको ब्लैक एंड वाइट कर दो, कोई भी कलर हो कोई दिक्कत नहीं है, बस इसको ब्लैक एंड वाइट कर दो, that's fine. Black and white कर दिया, नाउ इट्स फाइन, ठीक है। और इसको अब कर दो सेव। अब सेव आप कहाँ भी जहाँ पे भी करना चाहे मैं कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक क्लोथ मैप करके एक फोल्डर रेडी कर रखा है, तो इसी के अंदर cloth map dot P S D करके मैंने यहाँ पे सेव कर दिया, ठीक है। अच्छा, अब वापस से जाते हैं इसके अंदर हमारे पास में। अब यहाँ पर जाकर इस जो अपनी मेन टेक्स्ट लेयर है उसको सेलेक्ट करना है, फिर जाना है फिल्टर, Distort, Displace. जैसे ही आप इस पे जाएंगे यहाँ पर आपको दो फील्ड सबसे ऊपर देखने को मिलेंगे, एक हॉरिजॉन्टल स्केल और एक vertical scale. Horizontal and vertical scale basically ये वो स्केल है, लेट्स से हमारे पास में यहाँ जो वेव है उनका साइज काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, अपना जो टेक्स्ट है वो ज़्यादा Distort होगा, ज़्यादा उसका जो शेप है बिगड़ेगा। लेकिन वेव्स अगर छोटी है तो उनका वे उनका जो जो डिस्टॉर्शन है वो कम होगा, यानी कि उनका जो जो जिस टाइप से Distort होनी चाहिए थी उस टाइप से Distort नहीं होंगी, राइट। तो ये स्केल आपके ऊपर है कि आप, क्योंकि अपने को पता है कि उस जो वेव का साइज़ है वो कितना है, ठीक है, लेकिन Photoshop को नहीं पता, तो उसके हिसाब से जो है अपने को बताना पड़ेगा कि कितना साइज़ तुमको रखना है। तो अभी अगर अपन एक छोटा अमाउंट लेके चले, लेते हैं फाइव लेकर चलते हैं, ठीक है, फाइव कर दिया, स्ट्रेच टू फिट कर दीजिएगा और इसमें रिपीट एच पिक्सल करके क्लिक ओके, क्लोथ मैप को सेलेक्ट कर देना है। और अगर अपन देखें हमारे पास में डिस्टॉर्शन अप्लाई हो चुका है, कैसे, ये था बिफोर और ये है आफ्टर, राइट। यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि किस टाइप से आपका यहाँ पर डिस्टॉर्शन हो रहा है, ठीक है। अच्छा, और इसको अपन अगर अप्लाई करें तो सेम ब्लेंड ऑप्शंस पे चलते हैं और यहाँ पर जाकर सेम अपना जो इफेक्ट है वो डाल देते हैं अराउंड इतना, क्लिक ओके, जूम आउट करता हूँ तो अगर अपन देखें काफ़ी अच्छा इफेक्ट देखने को मिल रहा है ऑलरेडी। अब क्या फ़र्क है पहले वाले में और अभी वाले में, चलो दोनों देख लेते हैं। अब पहले वाले में अपन ने क्या किया था, सिंपली सिर्फ एक ब्लेंडिंग ऑप्शन डाला था, कोई भी displacement Map नहीं डाला, लेकिन इसके अंदर अपन ने इसको Displace भी किया है। अब अगर अपन देखें ये बिफोर है और ये आफ्टर है, राइट। साफ पता चल रहा है कि इसके अंदर ये जो है Photoshop से लिखा गया है, लेकिन इसके अंदर हम नहीं पता कर पा रहे क्यों, क्योंकि हमारे पास में जैसा डिस्टॉर्शन चाहिए था वैसा डिस्टॉर्शन भी आ रहा है। अच्छा, अब अगर आपकी वेव्स बड़ी हो तो ठीक है भाई, जो हमारे पास में आप अप्लाइड है उसी पर डबल क्लिक करोगे तो आपके पास में वापस से वो विंडो ओपन हो जाएगी। इसको जितना देना चाहो, लेट्स से मैं अभी ट्वेंटी देकर देखता हूँ, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी क्लिक ओके, फिर से उसी को सेलेक्ट कर लीजिए, क्लिक ओके, तो आपके पास में इस टाइप का इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। अब वो आपके ऊपर है कि आपकी वेव कितनी बड़ी है, ठीक है, तो अपनी इतनी ज़्यादा बड़ी है नहीं, टेन के हिसाब से आई थिंक बिल्कुल परफेक्ट ये चलेगी। तो टेन क्लिक करके ओके करता हूँ और now it's working fine, right. So ये तरीका है किसी भी क्लोथ के ऊपर या किसी भी सरफेस के ऊपर, इनफैक्ट अगर आप वाटर के ऊपर भी टाइप इन करना चाहें आप कर सकते हैं, राइट। सो ये तरीका है, आप किसी भी टेक्सचर के ऊपर अगर आप टाइप इन करना चाहें तो आप बिल्कुल बड़े आराम से इसके अंदर कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।